जेकब नब्बे रुपए प्रति घंटे पेंट करने के लेता है। नीचे दिए गए ग्राफ से पता चलता है कि उसने कितने घंटे अलग-अलग कमरों में पेंट किया। तो यहाँ पर एक ग्राफ हमें दिया गया है जिसमें यहाँ पर हमें अलग-अलग कमरे दिए गए हैं, लिविंग रूम, बेडरूम, बाथरूम और किचन। और यहाँ पर हमें दिया गया है पेंट करने का समय घंटों में। और एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे हमें दी गई है कि एक पेंट का डिब्बा जो है वो दर्शाता है तीन घंटे को। और यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि लिविंग रूम में पेंट करने के जेकब ने कितने रुपए लिए। तो हमें जानना है लिविंग रूम के बारे में। तो यहाँ पर हम देखते हैं, तो ये रहा लिविंग रूम। अब जैसा कि यहाँ पे दिया गया है कि एक पेंट का डिब्बा तीन घंटे को दर्शाता है, तो यहाँ पर मैं देख सकता हूँ कि लिविंग रूम को पेंट करने के लिए यहाँ पर दो पेंट के डिब्बे दिए गए हैं। तो एक पेंट का डिब्बा दर्शाता है तीन घंटे को, ये दूसरा पेंट का डिब्बा भी दर्शाता है तीन घंटे को। तो कुल समय हो गया तीन और तीन यानी कि छः। तो जेकब ने छः घंटे लिए लिविंग रूम को पेंट करने के लिए। और यहाँ पर हमें दिया गया है कि जेकब नब्बे रुपए प्रति घंटे लेता है पेंट करने के। तो लिविंग रूम में पेंट करने के लिए जेकब ने कितने रुपए लिए? तो एक घंटे के लिए जेकब नब्बे रुपए लेता है, तो छह घंटे के लिए जेकब यहाँ पर छह गुणा नब्बे रुपए लेगा। तो जो कुल रुपए हैं लिविंग रूम पेंट करने के वो हो जाएंगे छह गुणा नब्बे। अब छह गुणा नौ होते हैं चौवन, तो छह गुणा नब्बे हो जाएंगे यहाँ पे पाँच सौ चालीस रुपए। तो जेकब ने लिविंग रूम में पेंट करने के पाँच सौ चालीस रुपए लिए।